rs Agarwal की बुक का चैप्टर सिक्स औसत एवरेज का question number one to five हम लोग करेंगे। पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, निम्नलिखित संख्याओं का औसत कितना है? छिहत्तर, अड़तालीस, चौरासी, छाछठ, सत्तर, चौंसठ, इन सब का औसत निकालना है। तो औसत का फार्मूला हमारा क्या होता है? किसी भी संख्या का कि दी हुई संख्याओं का औसत निकालना हो तो दी गई संख्याओं का योग, औसत बराबर होता है दी गई संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या, जितनी संख्या होगी उससे डिवाइड कर देंगे, बटा संख्याओं की संख्या। औसत निकालने के लिए हम लोग क्या करेंगे, जितनी भी संख्या दी रहेगी सबको हम लोग जोड़ देंगे और किससे डिवाइड करेंगे, जितनी संख्या होगी। तो यहाँ पे हमारे पास है छिहत्तर, अड़तालीस, चौरासी, छियासठ, सत्तर, चौंसठ, इनका औसत हमारा हो जाएगा, औसत बराबर इन सबको ऐड कर लेंगे, औसत बराबर छिहत्तर प्लस अड़तालीस प्लस चौरासी प्लस छियासठ प्लस सत्तर प्लस चौंसठ बटा जितनी संख्या है उतने से भाग दे देंगे, एक दो तीन चार पाँच छः, छः संख्या है तो इससे भाग दे देंगे। तो औसत बराबर आपका हो जाएगा, औसत बराबर हो गया, इन सबको ऐड करते हैं चार, छः चार दस, चार चौदह, चौदह आठ बाईस और छः अट्ठाईस के आठ हासिल दो, छः दो आठ, सात पंद्रह, छः इक्कीस, आठ उनतीस, चार तैंतीस और सात चालीस, ये हो गया चार सौ आठ बटा छः। अब इसको हम लोग छः से डिवाइड करें तो छः का छः बार जाएगा, छः छत्तीस हो गया और हासिल चार आया, यहाँ पे बचा चार और छः अट्ठे अड़तालीस, तो औसत हमारा आ गया सिक्सटी एट। तो ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया। अब क्वेश्चन नंबर दो हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है, प्रथम सौ धन पूर्णांकों का औसत कितना है। प्रथम सौ धन पूर्णांक हमारे क्या हो जाएंगे, एक से लेके सौ तक का, तो इनका औसत हो जाएगा, औसत बराबर, औसत का फार्मूला क्या होता है, जितनी संख्याएं होती है उतना सबको जोड़ के और जितनी संख्या होती है उससे भाग दे देते हैं। प्रथम सौ धन पूर्णांक यानी एक से लेके one plus two plus three plus four, अब पूरा हम लोग नहीं लिखेंगे, ऐसे लिख देते हैं डॉट डॉट प्लस सौ और बटा जितनी संख्या है तो एक से लेके सौ तक की कितनी संख्याएं हैं, सौ, तो एक से लेके सौ तक की संख्याओं का योग बटा संख्याओं की संख्या सौ, इनका औसत हो गया। अब एक से लेके सौ तक की संख्याओं का योग हमको निकालना है तो अब लिख के ऐड नहीं करेंगे, हम लोग एक फार्मूला यूज करेंगे कि प्रथम एन प्राकृत संख्याओं का जो योग होता है यानी one plus two plus three plus four plus dot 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 आपका किसी संख्या एन तक गया है, एन की कुछ भी वैल्यू हो सकती है, सौ, दो सौ, हज़ार, कुछ भी। इनका फार्मूला डायरेक्ट होता है n into n plus one by two. प्रथम एन धन पूर्णांकों का योग क्या होता है, n into n plus one by two. प्रथम एन प्राकृत संख्या या धन पूर्णांक, प्रथम एन प्राकृत संख्या या धन पूर्णांक का योग आपका होता है n into n plus one by two. केवल एन की वैल्यू रखनी है, यानी प्रथम अगर एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग निकालना है तो यहाँ पे एन की जगह एक हज़ार लिख देंगे। तो प्रथम सौ धन पूर्णांकों का योग निकालने के लिए सीधा सीधा एन की जगह हम लोग सौ कर देंगे। तो प्रथम सौ धन पूर्णांकों का योग, प्रथम सौ धन पूर्णांकों का योग जो हमको चाहिए, यहाँ पे एन की जगह क्या रख देंगे सौ, तो ये सौ गुणे सौ प्लस वन बटा दो, तो दो से सौ को काटेंगे तो ये हो जाएगा पचास, तो ये पचास गुणे सौ प्लस वन कितना हो गया एक सौ एक। अब इसको हम लोग पाँच एक पाँच, ये हो गया पाँच हज़ार पचास, यानी एक से लेके सौ तक की धन संख्याओं का योग हमारा हो गया पाँच हज़ार पचास। अब औसत सीधा सीधा डायरेक्ट हम लोग निकाल देंगे। तो कहीं पे भी आपका ये फार्मूला आएगा कि प्रथम एक हज़ार धन पूर्णांकों का योग, तो n into n plus one by two में एन की वैल्यू एक हज़ार रख देंगे, तो ये हो गया पाँच हज़ार पचास बटा आपका सौ से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि सौ संख्याएं थी, एक जीरो एक जीरो खत्म हो गया, ये हो गया पाँच सौ पाँच बटा दस। अब ये हमारा हो गया, ये हो जाएगा पचास दशमलव, ये दस पंचे पचास हो जाएगा और फिर जीरो उतारेंगे, फिर पचास दशमलव पाँच। तो पचास दशमलव पाँच किसी ऑप्शन में नहीं दिया है, यानी E none of the above हमारा करेक्ट हो गया और प्रथम सौ धन पूर्णांकों का औसत आपका आ गया पचास दशमलव पाँच। क्वेश्चन नंबर तीन हम लोग देखते हैं क्या कह रहा है, प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत कितना है। तो अभाज्य संख्या हमारा क्या होता है पहले देख लेते हैं। अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्याएं हमारी होती हैं जिनके केवल और केवल दो गुणनखंड होते हैं, जिन संख्याओं के केवल और केवल दो गुणनखंड होते हैं, जिन संख्याओं के केवल और केवल दो गुणनखंड होते हैं, केवल और केवल दो गुणनखंड होते हैं, उनको अभाज्य संख्याएं कहा जाता है। दो और केवल दो गुणनखंड होते हैं। जैसे आपका हो गया एग्जाम्पल के रूप में, अगर दो की बात करा जाए तो दो का केवल दो गुणनखंड होगा, यानी ये एक से कटेगा और दो से कटेगा, तो दो हमारी अभाज्य संख्या होगी। तीन की बात करी जाए, इसका केवल दो गुणनखंड होगा, एक और तीन, तो ये भी हमारा अभाज्य संख्या हो गई। पाँच की बात करी जाए, ये भी केवल दो संख्याओं से कटेगा, एक और पाँच, ये हमारा दो तीन पाँच सात, ये सब हमारी अभाज्य संख्या हो गई। अगर एक की बात करी जाए तो एक अभाज्य संख्या नहीं है। एक अभाज्य क्यों नहीं है? क्योंकि इसके केवल एक गुणनखंड है। कितने गुणनखंड चाहिए? केवल और केवल दो। तो एक हमारा अभाज्य संख्या नहीं है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये हमारा कि एक अभाज्य संख्या नहीं है। तो अब क्वेश्चन पे आते हैं, प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत कितना है? तो प्रथम नौ अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या कहाँ से शुरू होगी? दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, आठ नौ नहीं होगा, दस भी नहीं होगा, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, चौदह भी नहीं होगा, पंद्रह भी नहीं होगा, सोलह भी नहीं होगा, सत्रह हो गया, उन्नीस हो गया, तेईस हो गया, उनतीस हो गया। तो कितनी चाहिए? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ। नौ, नौ अभाज्य संख्याएं कहाँ तक हमारी हो गई? केवल तेईस तक, यानी दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस, ये प्रथम नौ अभाज्य संख्या हमारी हो गई। इन्हीं का औसत निकालना है। तो प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत, प्रथम नौ अभाज्य संख्याओं का औसत, प्रथम नौ अभाज्य संख्या को जोड़ देंगे और नौ से भाग कर लेंगे, तो ये हो जाएगा हमारा two plus three plus five plus seven plus eleven plus thirteen plus seventeen plus nineteen plus twenty three और टोटल डिवाइडेड बाई नौ हो जाएगा। तो प्रथम नौ अभाज्य संख्या हो गई दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस, तेईस। अब इन सबको जोड़ लेते हैं हम लोग। नौ, सात, सोलह यहाँ से जोड़ते हैं, तीन, नौ, तीन, बारह, सात, उन्नीस, तीन, बाईस, एक, चौबीस और चौबीस और सात इकतीस और पाँच छत्तीस और तीन उनतालीस और दो इकतालीस के एक हासिल चार, चार दो छः, एक सात, एक आठ, एक नौ, एक दस, ये हो गया आपका एक सौ एक बटा नौ, एक सौ एक बटा नौ ये आपका आ जाएगा। नौ से डिवाइड करेंगे, नौ एक के नौ, फिर नौ एक के नौ आएगा और बचेगा आपका कितना, ग्यारह, ग्यारह। ये एडिशन हम लोग दोबारा चेक कर लें, नौ तीन बारह, सात उन्नीस, तीन बाईस, एक तेईस, सात तीस, पाँच पैंतीस, तीन अड़तीस, दो चालीस, चालीस के जीरो हासिल चार, चार दो छः, एक सात, एक आठ, एक नौ, एक दस, ये सौ आएगा। तो ग्यारह से ही नौ एक नौ, ग्यारह नौ निन्यानवे, ग्यारह से ही एक बटा नौ। हमारा प्रथम जो है नौ अभाज्य संख्याओं का औसत कितना आ गया, ग्यारह से ही एक बटा नौ। तो ऑप्शन हमारा करेक्ट हो गया डी।
क्वेश्चन नंबर फोर हम लोग देखते हैं, प्रथम दस समप्राकृत संख्याओं का औसत क्या होगा। तो प्रथम दस समप्राकृत संख्या का मतलब दो, चार, छः, आठ, दस, और ये कहाँ तक जाएगा? अगर दस पे जाते हैं तो पांचवा मिलता है, तो दस प्राकृत संख्या चाहिए और समप्राकृत संख्या तो ये बीस तक जाएगा। अब इनका औसत हमारा हो जाएगा, सबको जोड़ देंगे और जितनी संख्याएं होगी उससे डिवाइड कर देंगे। तो औसत बराबर आपका हो जाएगा दो प्लस चार प्लस छः प्लस आठ, अब पूरा लिखने की ज़रूरत नहीं, लास्ट वाला हमारा क्या होगा, बीस होगा, बटा संख्याएं कितनी हैं, दस। अब इन सबको लिख के जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लिख के जोड़ेंगे तो अगर आपका ये दे दिया जाए कि प्रथम सौ समप्राकृत संख्याओं का औसत क्या होगा, तब तो और मुश्किल हो जाएगा। इसीलिए हम लोग फार्मूला यूज करेंगे। प्रथम n समप्राकृत संख्याओं का योग का फार्मूला होता है n into N plus one, केवल n की वैल्यू यहाँ पे रख देनी है। तो प्रथम दस प्राकृत संख्या है तो वहाँ पे n की जगह दस रख देंगे, तो इनका औसत हमारा हो जाएगा, n की वैल्यू यहाँ पे दस रखेंगे तो दस गुणे दस प्लस वन और बटा संख्याएं कितनी हैं दस, तो दस से डिवाइड कर दे, ये दस दस खत्म हो गया, ये आ गया हमारा सीधा सीधा दस और एक ग्यारह, तो औसत क्या आ गया ग्यारह, ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। क्वेश्चन नंबर फाइव आपका देखते हैं, सौ से कम सभी विषम संख्याओं का औसत क्या होगा। यानी सौ से कम सभी विषम संख्याएं का औसत निकालना है, यानी वन से लेके शुरू होगा विषम संख्या one plus three plus five plus dot dot सब लिखने की ज़रूरत नहीं है। सौ से पहले जो विषम संख्या आएगी हमारी निन्यानवे आएगी। ये क्या है, सौ से कम सभी विषम संख्याओं का योग। अब पहले इसका हमको योग निकालना है, उसके बाद में जितनी संख्याएं होगी उससे डिवाइड करना है। अब देखिए इसमें क्या फार्मूला हम लोग लगाएंगे। ये देखिए एक में दो जुड़ा तो तीन हुआ, तीन में दो जुड़ा तो पाँच हुआ, यानी ये अंतर समान है। तो ये कैसी श्रेणी है, समांतर श्रेणी इसको बोलते हैं। जब अंतर जो है बराबर रहता है संख्याओं में, घटता जाता है या बढ़ता जाता है, दो दो बढ़ता जा रहा है, दो दो बढ़ता जा रहा है, तो इसको समांतर श्रेणी बोलते हैं। और समांतर श्रेणी का जो एनवा पद का फार्मूला होता है ए एन बराबर होता है A plus N minus one into D. यहाँ पे हमारा जो है सिंबल क्या है, ए एन हमारा है एनवा पद है समांतर श्रेणी का, ए प्रथम पद बोलते हैं, एन क्या है पदों की संख्या, एन पदों की संख्या है, और डी हमारा जो है सार्व अंतर, जो अंतर रहता है सार्व अंतर। जैसे थ्री माइनस वन, यहाँ पे सार्व अंतर क्या है, थ्री माइनस वन बराबर टू, यानी जितने अंतर होता चला जाता है। अब यहाँ पे देखिए हमारा एनवा पद निन्यानवे, हमको ये नहीं पता कि एक से निन्यानवे तक कितनी विषम संख्या है, तो एनवा पद हमारा क्या हो गया निन्यानवे, तो इसमें फार्मूले में रखें एनवा पद हमारा निन्यानवे है, प्रथम पद क्या है आपका वन है, और पदों की संख्या एन हमको नहीं पता है, हमको पता है मान लेते हैं एन पद है एक से लेकर निन्यानवे तक, और कॉमन डिफरेंस यानी डी दो है। अब यहाँ से एन सॉल्व कर लेंगे, एक इधर लाए गए तो निन्यानवे माइनस वन हो गया, ये बराबर होगा N minus one into two. अब ये निन्यानवे में से एक गया अट्ठानवे हो गया और दो इधर आएगा बटा में, तो अट्ठानवे बटा दो बराबर एन माइनस वन। तो यहाँ से हमारा एन माइनस वन जो आ गया, अट्ठानबे बटा दो का मतलब दो चौके आठ, दो नौ अट्ठारह, तो एन माइनस वन बराबर उनचास, तो एन बराबर उनचास और एक माइनस में है तो उधर जाके प्लस में हो गया, तो एन की वैल्यू आ गई पचास। यानी एक से लेकर निन्यानवे तक विषम संख्याएं हैं, इसमें कितने पद हैं, पचास पद हैं, पचास पद हैं। और अब इनको हम लोग जोड़ भी सकते हैं। अब देखिए एपी को जोड़ने का फार्मूला भी होता है, एन पदों का अगर समांतर श्रेणी का जोड़ना हो तो N by two into A plus L, ये फार्मूला होता है। इसमें क्या है, एस एन क्या है, एन पदों का योग, समांतर श्रेणी के एन पदों का योग है ये। एन क्या है, पदों की संख्या, एन पदों की संख्या है। ए हमारा है प्रथम पद और एल है लास्ट पद। अगर प्रथम पद और लास्ट पद और पदों की संख्या पता हो तो समांतर श्रेणी के एन पदों का योग फार्मूला एस एन बराबर N by two A plus L से निकाल लेते हैं। एल हमारा है अंतिम पद। अब देखिए यहाँ पे प्रथम पद भी पता है, अंतिम पद पता है और पदों की संख्या पचास है, ये हमने निकाल लिया। अब फार्मूला यूज कर देते हैं, एन पदों का योग N by two A plus L, पदों की संख्या कितना है पचास, तो पचास बटा दो N by two A plus L, A की वैल्यू वन है और एल की वैल्यू निन्यानवे है, और औसत निकालना है तो ये तो हो गया हमारा योग और नीचे डिवाइड कर देंगे, पदों की संख्या कितनी है पचास, पचास, तो ये हमारा औसत आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। औसत ये हमारा हो गया पचास बटा दो यानी हो गया ये पच्चीस और निन्यानवे प्लस एक आपका हो गया सौ और बटा पचास, तो ये पचास से कट हो गया, पचास दो सौ और पच्चीस गुणे दो आपका आ गया पचास, तो औसत हमारा आ गया पचास आ गया। तो यहाँ पे दो फार्मूला हमको ध्यान रखना है, ऑप्शन आपका डी करेक्ट हो गया। दो फार्मूला कि समांतर श्रेणी अगर है तो एन एनवा पद आपका होता है ए एन बराबर A plus N minus one into D. A प्रथम पद है, एन पदों की संख्या है, डी सार्वंतर है, यानी बाद वाले पद में से प्रथम वाला पद यहाँ पे जैसे घटाते हैं। और अगर एन पता हो, पदों की संख्या पता हो, प्रथम पद और अंतिम पद पता हो, तो समांतर श्रेणी के एन पदों का योग होता है N by two A plus L.